आप देख रहे हैं जय हिंद कॉन्क्लेव इंडिया गेट के बिल्कुल सामने से, यहीं पर हम लॉन्स में मौजूद हैं। इसी राजपथ पर न जाने कितने अमर शहीदों का नाम लिया गया है, उन्हें सम्मान दिया गया है। न जाने कितनी कुर्बानियों को, उनकी कहानियों को, उनकी वीर गाथाओं को इसी राजपथ पर पढ़कर सुनाया गया है। और इसीलिए कहते हैं, एक मुल्क उतना ही बड़ा होता है जितना बड़ा उसके देश की वीर गाथाएँ होती हैं। वो कहानियाँ जो आने वाली पीढ़ियों को गढ़ती हैं और बताती हैं कि देश है ही ऐसी चीज जो मर मिटने के लिए भी आपको लगता है जैसे आप सौभाग्यशाली हैं। इससे पहले कि हम चर्चा की शुरुआत करें, हमारे साथ जी मनीष माथुर जी, मधुकर जी, और मनीष मधुकर जी कुछ सुनाना चाहते हैं जिसके बाद हम चर्चा आगे लिए चलेंगे। देखिए, तिरंगा आपके पीछे भी है और तिरंगा उस इंडिया गेट पर भी है। भावनाएँ कैसी हैं?
चार पंक्तियाँ ये तिरंगा, जब लोग कहते हैं कि हम अलग अलग संप्रदाय के लोग हैं, अलग अलग धर्म के, ये तिरंगा हमें बाँध के रखता है। चार पंक्तियाँ पढ़ता हूँ, हम हिंदुस्तानियों के लिए तिरंगा क्या है? कि बटे हैं हम कबीलों में, बटा पर कब तिरंगा है। कि बटे हैं हम कबीलों में, बटा पर कब तिरंगा है। मेरा भगवान है यही, मेरा तो रब तिरंगा है। कि कोई जब पूछ लेता है तुम्हारा धर्म क्या है तो, कि कोई जब पूछ लेता है तुम्हारा धर्म क्या है तो, फकर से सबको कहता हूँ मेरा मजहब तिरंगा है। कि फकर से सबको कहता हूँ मेरा मजहब तिरंगा है। इतने बड़े बड़े सेनानी यहाँ खड़े हैं, मैं बता दूँ अपने परिचय में, मैं भी खाकी वर्दी वाला एक सिपाही हूँ इस दिल्ली का। क्या है वर्दी? आप तमाम लोगों को भरोसा रखना पड़ेगा हम वर्दी वालों पे। अपने शस्त्र पे जब तक भरोसा नहीं रखिएगा तब तक आपका हथियार काम नहीं करेगा। मैं बताना चाहता हूँ देश को, दुनिया को कि सुनो सुनो, दुश्मन की खातिर जंग का ऐलान है वर्दी। कि सुनो, दुश्मन की खातिर जंग का ऐलान है वर्दी। हमारे मुल्क में इंसाफ की पहचान है वर्दी। और किसी के वास्ते बेशक ये बस खाकी, कि किसी के वास्ते बेशक ये बस खाकी का कपड़ा हो, हमारे वास्ते तो बस हमारी जान है वर्दी, हमारे वास्ते तो बस हमारी जान है वर्दी। आज एक कार्यक्रम रखा है अंजना जी ने, एक दिया शहीदों के नाम। मैं कहना चाहता हूँ कि मंदिर न कोई मजार न ईश्वर के धाम पर, कि मंदिर न कोई मजार न ईश्वर के धाम पर, सरहद पे जो खड़े हैं जीवन के दाम पर, अब हर दिया जलेगा बस उन्हीं के नाम पर, अब हर दिया जलेगा। और तमाम नौजवानों को आंदोलित करने करते हुए कहना चाहता हूं, अब तमाम की आँखों में गुस्सा है, पूरे देश के आँखों में गुस्सा है, रणनीति बन रही है, सेना बना रही है। आपको क्या करना है, चार पंक्तियों में एक बात कह के खत्म करना चाहता हूं कि आग दिल में यू बाल के रखना, जा हथेली पे डाल के रखना, नौजवानों की जा हथेली पे डाल के रखना, आग दिल में यू बाल के रखना, एक दिन सरहद पे काम आएगा, कि एक दिन सरहद पे काम आएगा, अपना गुस्सा संभाल के रखना, अपना गुस्सा संभाल के रखना, अपना गुस्सा संभाल के रखना।